सर्वेभ्यो नमो नमः। संस्कृत कक्षायां सर्वेषां स्वागतम् अस्ति। प्यारे बच्चों, आज हम सुरभि कक्षा सातवीं के द्वादशः पाठः संस्कृत भाषायाः महत्वम का अध्ययन करने जा रहे हैं। प्यारे बच्चों, आप सभी तो जानते ही हैं कि संस्कृत भाषा को भाषाओं की जननी का दर्जा दिया गया है। हमारी भारतीय संस्कृति इस संस्कृत में ही समाहित है। संस्कृत भाषा में अनेक धार्मिक ग्रंथ, नाटक, कथा, गीत की रचना की गई है। इसके अतिरिक्त विज्ञान के क्षेत्र में भी अनेक ग्रंथ की रचना की गई है। संस्कृत भाषा में राजा भोज के द्वारा एक प्रसंग है जिसका कुछ अंश यहाँ आपके पाठ में लिया गया है और जिसके द्वारा हमें यह ज्ञात होता है कि प्राचीन समय में संस्कृत सामान्य बोलचाल की भाषा थी। संस्कृत भाषा के क्या महत्व हैं, इसे आज हम इस पाठ के माध्यम से जानेंगे। इस पाठ के माध्यम से आज हम सर्वप्रथम गद्य का आदर्श वाचन करेंगे। इसके विभिन्न पदों के अर्थ को समझते हुए इसके व्याकरण को भी समझेंगे और साथ में इसके अनुवाद को समझने का प्रयास करेंगे। चलिए बच्चों, अब हम चलते हैं इस पाठ के प्रथम गद्यांश की ओर। सर्वासु भाषासु संस्कृत भाषा प्राचीनतमा भाषा अस्ति। अस्माकं संस्कृतिः भाषायामेव निहिता। संसारस्य प्राचीनतमा चत्वारः वेदाः ऋग्वेदः, यजुर्वेदः, सामवेदः, अथर्ववेदश्च संस्कृत भाषायां विद्यन्ते। सर्वासु भाषासु सभी भाषाओं में संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा प्राचीनतमा भाषा अस्ति, प्राचीन भाषा है। सभी भाषाओं में संस्कृत भाषा प्राचीन भाषा है। अस्माकम, अस्माकम का अर्थ होता है हमारी, संस्कृति संस्कृति, भाषायामेव, भाषायाम धन एव यहाँ संयोग हुआ है। भाषायाम यह सप्तमी विभक्ति एक वचन का पद है जिसका अर्थ है भाषा में, एव ही, निहिता निहित है, रखी हुई है। हमारी संस्कृति भाषा में ही निहित है। संसारस्य यह षष्ठी विभक्ति एक वचन का पद है। संसार का प्राचीनतमा प्राचीन चत्वारः चार वेदा वेद ऋग्वेदः ऋग्वेद, यजुर्वेदः यजुर्वेद, सामवेदः सामवेद, अथर्ववेदश्च अथर्ववेदश्च वेदः धन च, यहाँ विसर्ग संधि है। अथर्ववेदः का अर्थ होता है अथर्ववेद, च और च जो है वह एक अव्यय है और अथर्ववेद। संस्कृत भाषायाम सप्तमी विभक्ति एक वचन, संस्कृत भाषा में विद्यन्ते विद्यमान हैं। इसके कठिन शब्दों के अर्थ को हम देख लेते हैं। सर्वासु भाषासु सभी भाषाओं में, अस्माकम हमारा या हमारी। वाल्मीकिना विरचितं रामायणं प्रथमं छन्दोबद्धं महाकाव्यम् अस्ति। अस्मिन्नेव काव्ये सामाजिका आदर्शा निहिताः सन्ति। यथा रामस्य पितृभक्तिः, भरतस्य त्यागः, दशरथस्य पुत्रवात्सल्यं च। महाभारतं नाम संस्कृतस्य ग्रंथः विश्वज्ञानकोशः प्रतीयते। वाल्मीकिना वाल्मीकि के द्वारा विरचितम विरचित रचा गया, रामायणम रामायण, प्रथमम पहला, छंदोबद्धम छंदबद्ध महाकाव्यम। देखिए बच्चों, यहाँ महत् काव्यम, यहाँ समास है, कर्मधारय समास, अस्ति है। वाल्मीकि के द्वारा रचित रामायण प्रथम पहला छंदबद्ध महाकाव्य है। अस्मिन्नेव काव्ये इस ही काव्य में सामाजिका सामाजिक आदर्शा आदर्श निहिता निहित संति हैं। इस ही काव्य में सामाजिक आदर्श निहित हैं। यथा जैसे रामस्य, यह षष्ठी विभक्ति एक वचन, राम का पितृभक्ति पितृभक्ति, भरतस्य भरत का त्यागः त्याग, दशरथस्य दशरथ का पुत्रवात्सल्यम पुत्र प्रेम च और जैसे राम की पितृभक्ति, भरत का त्याग और दशरथ का पुत्र वात्सल्य। महाभारतम, देखिए बच्चों यहाँ भी महत भारतम कर्मधारय समास है। नाम नामक संस्कृतस्य संस्कृत का ग्रंथः ग्रंथ विश्वज्ञानकोशः विश्वज्ञान कोश प्रतीयते प्रतीत होता है। चलिए बच्चों, अब हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ को देख लेते हैं। विरचितम बनाया गया, निहिता रखी हुई, प्रतीयते प्रतीत होता है। प्रतीयते पद यह आत्मने पद लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद है।
गीतापि।
महाभारतस्य एव महत्वपूर्णांशः अस्ति। अस्यां भाषायां कविकुलगुरु कालिदासेन अभिज्ञान शाकुन्तलं नाम विश्वप्रसिद्धं नाटकं विरचितम्। गीतिकाव्येषु तस्य मेघदूतं प्रसिद्धम् अस्ति। जयदेवेन विरचितं गीतगोविन्दं नामकं गीतिकाव्यमपि सर्वाधिकं लोकप्रियम् अस्ति।
गीतापि।
गीता महाभारतस्य महाभारत का एव ही महत्वपूर्णांश महत्वपूर्ण अंश अस्ति है। गीता महाभारत का ही महत्वपूर्ण अंश है। अस्यां भाषायाम इस भाषा में कवि कुलगुरु कालिदासेन कालिदासेन यह तृतीय विभक्ति एक वचन कालिदास के द्वारा, कवि कुलगुरु कालिदास के द्वारा अभिज्ञान शाकुंतलम अभिज्ञान शाकुंतल नाम नामक विश्व प्रसिद्धम। देखिए बच्चों, यहाँ समास है विश्वे प्रसिद्धम, तत्पुरुष समास, विश्व प्रसिद्धम नाटकम नाटक विरचितम रचा गया है। इस भाषा में कवि कुलगुरु कालिदास के द्वारा अभिज्ञान शाकुंतल नामक विश्व प्रसिद्ध नाटक रचा गया है। गीति काव्येषु गीति काव्यों में तस्य उसका उनका मेघदूतम मेघदूत प्रसिद्धम अस्ति प्रसिद्ध है। जयदेवेन जयदेव के द्वारा विरचितम रचित गीत गोविंदम गीत गोविंद नामकम नामक गीति काव्यम अपि गीति काव्यम धन अपि यहाँ भी संयोग हुआ है। गीति काव्यम गीति काव्य अपि भी सर्वाधिकम बहुत अधिक लोकप्रियम लोकप्रिय अस्ति है। जयदेव के द्वारा रचा गया गीत गोविंद नामक गीति काव्य भी सर्वाधिक लोकप्रिय है। पुरा भारते प्रायः सर्वे जना संस्कृत भाषायामेव परस्परम् आलपन्ति स्म। तद्यथा एकदा भोजराजः गच्छन् मार्गे एकं भारवाहकं दृष्टवान्। तस्य शिरसि गुरुतरं भारं दृष्ट्वा भोजराजः तं पृच्छत्, अपि भारो बाधति? पुरा पुरा का अर्थ होता है प्राचीन या पहले। भारते भारत में प्रायः प्रायः सर्वे जना सभी लोग संस्कृत भाषायामेव संस्कृत भाषायाम धन एव यहाँ भी संयोग हुआ है। संस्कृत भाषा में ही परस्परम आपस में आलपन्ति स्म आलपंती का अर्थ होता है बातचीत करना। स्म स्म प्रत्यय जुड़ जाने से यह भूतकाल की क्रिया बन जाती है और इसका अर्थ हो जाएगा बातचीत करते थे। प्राचीन भारत में प्रायः सभी लोग संस्कृत भाषा में ही आपस में बातचीत करते थे। तद्यथा, जिसका अर्थ होता है वैसे ही, यहाँ तत्धन यथा व्यंजन संधि है। एकदा, एक बार, भोजराज भोजराज गच्छन। देखिए बच्चों, यहाँ गम धातु में क्षत्रिय प्रत्यय लगा हुआ है। गच्छन का अर्थ होता है जाते हुए, मार्गे, मार्ग में, एकम, एक, भारवाहकम, भार उठाने वाला, बोझ उठाने वाला, दृष्टवान। दृष्टवान यहाँ दृष्ट धातु और क्तवतु प्रत्यय है, देखा गया। वैसे ही एक बार भोजराज जाते हुए मार्ग में एक भारवाहक बोझा उठाने वाले को देखा। तस्य उसके, यह षष्ठी विभक्ति एक वचन का पद है। सिरसी सिर पर, गुरुतरम बहुत, भारम भार, दृष्टवा। देखिए बच्चों, यहाँ दृष्ट धातु में क्त्वा प्रत्यय जुड़ा हुआ है। दृष्टवा का अर्थ होता है देखकर। भोजराज भोजराज, तम पृच्छत, तम धन अपृच्छत, यहाँ संयोग हुआ है। तम का अर्थ होता है उसको, अपृच्छत पूछा। उसके सिर पर बहुत भार देखकर भोजराज उसको पूछा, अपि भारो बाधति। अपि का अर्थ होता है भी। जब कोई वाक्य अपि से प्रारंभ होता है तो वह अपि जो है वहां पर किम अर्थ में उसका प्रयोग किया जाता है और वह उस वाक्य को प्रश्नवाचक वाक्य बनाता है। तो अपि भारो, भारो का अर्थ है भार, बाधती का अर्थ होता है कष्ट हो रहा है। उसके सिर पर बहुत भार देखकर भोजराज उससे पूछे, क्या भार से कष्ट हो रहा है? इसके बाद हम कठिन शब्दों के अर्थ को देखते हैं। आलपंती स्म बातचीत करते थे, शिरसी सिर पर। भारवाहकः शीघ्रमेव अवदत्, भारो न बाधते राजन यथा बाधति बाधते। अनेन प्रतीयते यत् सामान्योऽपि जनः संस्कृत भाषां जानति स्म। भारवाहकः, भारवाहक, बोझा उठाने वाला। शीघ्रमेव, शीघ्रम धन एव संयोग हुआ है यहाँ भी। अवदत, कहा। अवदत जो है वद धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद है। अवदत का अर्थ है कहा या बोला। भारो, भारो का अर्थ है भार, बोझा, न नहीं, बाधते। देखिए बच्चों, यहाँ बाध धातु आत्मनेपद लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद है। बाध धातु में आत्मनेपद जुड़ता है। पद दो प्रकार के होते हैं, परस्मय पद और आत्मनेपद। कुछ धातुएं परस्मय पद के अनुसार चलती हैं, कुछ धातुएं आत्मनेपद के अनुसार चलती है। यहाँ पर राजा भोज आत्मनेपद की धातु को परस्मय पद की तरह बोल रहे होते हैं, इसलिए वह भारवाहक, वह बोझा उठाने वाला शीघ्र ही कहता है, भारो न बाधते राजन, भार से कष्ट नहीं हो रहा है राजन। यथा जैसे, बाधती, बाधती जो है यह परस्मय पद लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद है, जिसका अर्थ होता है कष्ट हो रहा है। और बाधते यह आत्मनेपद लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का पद है। तो यहाँ वह भारवाहक कहता है कि राजन, इस बोझ से मुझको कष्ट नहीं हो रहा है, जितना कष्ट इस आपके आत्मनेपद की धातु को परस्मय पद की धातु बनाकर आपके द्वारा कहा गया है, उससे कष्ट हो रहा है। अनेन इससे, यह इदम का तृतीय विभक्ति एक वचन का पद है, अनेन का अर्थ होता है इससे, प्रतीयते प्रतीत होता है, यत कि सामान्यो अपि, सामान्य धन अपि, यहाँ विसर्ग संधि है, सामान्य भी जन लोग, संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा को जानती स्म जानते थे। इससे प्रतीत होता है कि सामान्य भी लोग संस्कृत भाषा को जानते थे। चलिए बच्चों, हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ को देख लेते हैं। भारवाहक बोझ ढोने वाला, जानती स्म जानते थे। शनैः शनैः संस्कृत भाषायाः व्यवहारः शिथिलोऽभवत्, किन्तु अद्यत्वे अपि संस्कृत कक्षासु संस्कृत भाषां जीविता भाषा रूपेण पाठ्यते। भाषासु मधुरा इयं भाषा भारतीय संस्कृतेः रक्षार्थं ज्ञानवर्धनार्थं च संस्कृत भाषा अवश्यमेव पठितव्या। शनैः शनैः धीरे धीरे संस्कृत भाषायाः संस्कृत भाषा के व्यवहारः व्यवहार शिथिलोभवत्, शिथिल धन अभवत, यहाँ विसर्ग संधि है, शिथिल हुआ। किंतु लेकिन अद्यत्वे अपि आज भी संस्कृत कक्षासु संस्कृत कक्षा में संस्कृत भाषाम संस्कृत भाषा को जीवित भाषा जीवित भाषा रूपेण रूप से पाठ्यते पढ़ाते हैं। धीरे धीरे संस्कृत भाषा का व्यवहार शिथिल हुआ, किंतु आज भी संस्कृत कक्षा में संस्कृत भाषा को जीवित रूप से पढ़ाते हैं। भाषासु, यह सप्तमी विभक्ति बहुवचन का पद है। भाषासु भाषाओं में मधुरा मधुर इयम यह भाषा भारतीय संस्कृते भाषा भारतीय संस्कृति की रक्षार्थम रक्षा के लिए, ज्ञान वर्धनार्थम ज्ञान बढ़ाने के लिए च और संस्कृत भाषा संस्कृत भाषा अवश्यमेव अवश्यम धन एव यहाँ भी संयोग हुआ है, अवश्य ही पठितव्या, यहाँ पठ धातु तव्यत प्रत्यय है, पठितव्या का अर्थ है पढ़ी जानी चाहिए। देखिए बच्चों, यहाँ कठिन शब्द के अर्थ दिया गया है, पठितव्या पढ़ी जानी चाहिए। कुछ व्याकरणिक तत्वों को यहाँ लिया गया है, इसे हम देख लेते हैं। गच्छन गम धातु क्षत्रि प्रत्यय है, दृष्टवान दृष्ट धातु कत्वतु प्रत्यय, दृष्टवा दृष्ट धातु कत्वा प्रत्यय जुड़ा है यहाँ, पठितव्या पठ धातु तव्यत प्रत्यय, विश्व प्रसिद्धम विश्वे प्रसिद्धम तत्पुरुष समास है, महाकाव्यम महत काव्यम कर्मधारय समास है। प्यारे बच्चों, आपने इस पाठ को पढ़ लिया, समझ लिया। अब चलिए अब हम चलते हैं गृह कार्य की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित मंजूषा से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जीवित भाषा अभिज्ञान शाकुंतलम, संस्कृत भाषा रामायणम। क सर्वासु भाषासु रिक्त स्थान प्राचीनतमा भाषा अस्ति। सभी भाषाओं में रिक्त स्थान प्राचीन भाषा है। ख वाल्मीकिना विरचितम रिक्त स्थान महाकाव्यम अस्ति। वाल्मीकि के द्वारा रचित रिक्त स्थान महाकाव्य है। ग कवि कुल गुरु कालिदासेन रिक्त स्थान नाम विश्व प्रसिद्धम नाटकम विरचितम। कवि कुलगुरु कालिदास के द्वारा रिक्त स्थान नामक विश्व प्रसिद्ध नाटक रचा गया। घ प्रश्न, संस्कृत कक्षासु संस्कृत भाषां रिक्त स्थान रूपेण पाठ्यते। संस्कृत कक्षाओं में संस्कृत भाषा को रिक्त स्थान रूप से पढ़ाते हैं। चलिए बच्चों, अब हम चलते हैं द्वितीय प्रश्न में। हमारा दूसरा प्रश्न है, निम्न शब्दों के धातु और प्रत्यय पृथक कर सारणी पूर्ण कीजिए। शब्द, धातु, प्रत्यय। क दृष्टवा, ख दृष्टवान, ग गच्छन, घ पठितव्या। प्यारे बच्चों, आप सभी अपना गृह कार्य पूर्ण करें और अपने विषय शिक्षक से इसका परीक्षण अवश्य करा लें। धन्यवाद।